दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने चैनल GYANSPOT पे। जैसा कि अभी हम एक वीडियो अपलोड किए हैं और वो अपलोड करने के बाद हमको दो एक कॉल आया है, कुछ लोग फ़ोन किए हैं कि आपने वीडियो तो अपलोड किया, Answer Key आ गई है, लेकिन Answer Key देखें कैसे। इसकी समस्या है कि आंसर सी हम Answer Key हम देखें कैसे और मिलाए कैसे। इसके बारे में हम थोड़ी सी जानकारी दे देते हैं। जैसा कि हमने देखा Answer Key का थोड़ा सा सिस्टम उल्टा हुआ है, क्योंकि जो आपका Answer Key आया है, एसएससी का Answer Key जारी करता था, उसमें सही और गलत दे देते थे, तरह तरह के प्रश्न दे देते थे, लेकिन कुछ ऐसा हुआ इसमें Answer Key नहीं दिया है, तो इसमें आपका इस प्रकार कुछ है कि मास्टर की दिया है। मास्टर की का मतलब है मास्टर को क्वेश्चन पेपर रहेगा, जो सारे क्वेश्चन पेपर को एक जगह कंसल्ट्रेट किया है और एक जगह एकत्रित करके आप मिलाइए कि, और इसके बाद एक आंसर शीट दिया है उसको मिला लीजिए। हो सकता है जैसे कि मान लेते हैं आपका मास्टर की में पहला क्वेश्चन है, अब पहले के आपका सी ऑप्शन सही है, अब ये दो आप तो मिला लिया पहले के सी सही है, लेकिन अब ये देखिए कि आपके क्वेश्चन का पहला सी सही है, लेकिन अब पहले का सी सही है, लेकिन आप ये बताइए कि अब आपके आंसर बुक से आपका कौन सा क्वेश्चन है उसका मिला के आप जो इस तरह से चेक कर सकते हैं। तो आपका इस प्रकार से चेक होगा। पहले आप मास्टर की से मिलाइए, मास्टर क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करिए, आंसर शीट डाउनलोड करिए, उससे मिलाकर आप देख लीजिए उसमें कौन सा ऑप्शन सही है। इसके बाद आप अपना क्वेश्चन पेपर खोलिए, उस क्वेश्चन पेपर को खोलने के बाद ये देखिए कि आपके क्वेश्चन पेपर में कौन सा क्वेश्चन है। जो क्वेश्चन आपके क्वेश्चन पेपर में है वो आप क्वेश्चन डाउनलोड करिए, उसको लिखिए और उसको चेक करिए। इस प्रकार से आपको चेक करना है। थोड़ी सी जटिलता बना दी है CTET वालों ने, क्योंकि एसएससी का देखा जाए तो एसएससी का सारा पैटर्न बड़ा अच्छा है, ऑनलाइन पेपर कराता है तो उसका आंसर शीट जारी करता है, तो कौन सा सही है कौन सा गलत है, आपने गलत किया है सही किया है, परिणामतः रिजल्ट दे देता है, क्योंकि वो क्लियर कर देता है कि आपका पहले का दूसरा ऑप्शन सही है, आपने दूसरा चूज किया है, आपका सही है, अन्यथा गलत सही सब कुछ दिया है, उसमें बड़े लाजवाब तरीके से दिया है। लेकिन इसमें जो है मास्टर कैंसर की डाउनलोड करना पड़ेगा, इसका भी सुधार हो जाएगा कुछ दिन में। आपका अगला पेपर दें या इसके अगले पेपर में तो आपका सुधार हो जाएगा। तो आप इसको ज़रूर देखें कि मास्टर क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करें, Answer Key डाउनलोड करें, क्वेश्चन मिलाएं, अपना जो आपका क्वेश्चन पेपर है उसमें आप देखिए कि आपने कौन सा क्वेश्चन टच किया है, कौन सा सही है, इससे आप मिला सकते हैं। तो आप लोग फ़ोन कर रहे थे तो हमने बता दिया कि हाँ इस प्रकार से आपका Answer Key लगेगा। धन्यवाद।